नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए lucent gk का पार्ट नंबर थ्री लेके आए हैं। फ्रेंड्स आप सभी को पता है हमने आप लोगों के लिए lucent gk का निचोड़ करके 5000 नए प्रश्नों का संग्रह तैयार कर रखा है, जो आने वाले हर एग्जाम्स के लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला, बहुत ही यूजफुल रहने वाला। फ्रेंड्स अगर आप लोग railway group D, NTPC, S S C G L, C P O, M T S, C S L, D R D O, mts, Delhi police, state police, clerk, patwari, ग्राम सेवक, यूपी पुलिस, यूपी लेखपाल, राजस्थान पुलिस, पटवार, C TET, S TET, R TET, MP TET, UP TET या कोई फ्रेंड्स फोर्स का एग्जाम है जहां पर जीके एग्जाम नहीं आते, सभी एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले, बहुत ही यूजफुल रहने वाले। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, कितने क्वेश्चन आपने सही किया। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें और एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पांच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? सब लोग जवाब देंगे जल्दी से, पांच सेकंड का वक्त मिल रहा है। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था फ्रेंड्स? तो किया था किसने? गैलीलियो ने। तो ए हो जाएगा राइट आंसर, गैलीलियो ने, याद रखना दूरबीन का आविष्कार किया था किसने? गैलीलियो ने किया था। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट। बिल्कुल फ्रेंड्स कितने वर्ष का? नौ वर्ष का होता है। तो सी हो जाएगा राइट आंसर, नौ वर्ष। तो फ्रेंड्स एग्जाम में आ जाए कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? नीदरलैंड के द हेग में है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, फिनलैंड की राजधानी कहाँ है? फिनलैंड की राजधानी कहाँ है? तो फ्रेंड्स ये हेलसिंकी में है। सी हो जाएगा राइट आंसर, हेलसिंकी। नेक्स्ट है, सार्वजनिक क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? फ्रेंड्स सुपर फास्ट टेस्ट है, स्पीड से करवाएंगे, 25 से 26 मिनट के अंदर सभी क्वेश्चन को हम कवर कर देंगे। ठीक है, तो आप भी आंसर स्पीड से देंगे, ये मत बोलना कि क्वेश्चन का आंसर देने के लिए वक्त नहीं मिला। पहले आपको बताया गया कि बहुत कम टाइम यहाँ मिलने वाला है, ठीक है ना, स्पीड टेस्ट है। देखिए सार्वजनिक क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो friends State Bank of India. तो बी हो जाएगा right answer, State Bank of India. State Bank of India की स्थापना कब हुई थी? 1955 में, ठीक है ना, 1955 में, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? फ्रेंड्स गुप्त काल में हुआ था। मंदिर निर्माण कला का जन्म भी होगा राइट आंसर गुप्त काल। देखिए नेक्स्ट है, गुर्दे की क्रियात्मक जी फ्रेंड्स गुर्दे की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? गुर्दे की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स ये नेफ्रॉन कहलाती है। बी हो जाएगा राइट आंसर नेफ्रॉन। देखिए नेक्स्ट है, प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा के चित्रकार कौन थे? प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा के चित्रकार कौन थे? लियोनार्डो दा विंची थे फ्रेंड्स, ये रहेगा राइट आंसर यहां पर लियोनार्डो दा विंची, याद रखना, ये हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा बैंक है? भारत का केंद्रीय बैंक है भारतीय reserve bank, RBI, reserve bank of India, ठीक है ना, जिसकी स्थापना 1935 में थी, मुख्यालय मुंबई में है, गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? तो फ्रेंड्स यकृत से होता है। किससे होता है? यकृत से होता है। डी हो जाएगा राइट आंसर यकृत, याद रखना आप लोग। शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? यकृत से होता है। डी रहेगा राइट आंसर यकृत, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट, विश्व में प्राकृतिक हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में प्राकृतिक हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो फ्रेंड्स दक्षिण अफ्रीका है। बी हो जाएगा राइट आंसर दक्षिण अफ्रीका, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, गाजी की उपाधि धारण करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला शासक कौन था? गाजी की उपाधि धारण करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला शासक कौन था? तो फ्रेंड्स ये था गयासुद्दीन। सी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर कौन था? गयासुद्दीन था। सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है 28 फरवरी को। 28 फरवरी को मनाया जाता है फ्रेंड्स राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, ओरेविले कहाँ अवस्थित है? सभी लोग जवाब देंगे फटाफट। ओरेविले कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स ये कहाँ है? पुडुचेरी में है ओरेविले, याद रखना ये रहेगा राइट आंसर पुडुचेरी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, साइंस सिटी कहाँ पर है? साइंस सिटी कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स ये कोलकाता में है। बी हो जाएगा राइट आंसर कोलकाता, याद रखना अच्छे से आप लोग, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, अंकोर वाट का मंदिर किस देश में स्थित है? अंकोर वाट का मंदिर किस देश में स्थित है बताएंगे जल्दी से। अंकोर वाट का मंदिर किस देश में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये कंबोडिया में है। डी हो जाएगा राइट आंसर कंबोडिया, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, मॉरिशस की राजधानी कहाँ है? मॉरिशस की राजधानी कहाँ है? तो फ्रेंड्स ये पोर्ट लुइस में है मॉरिशस की राजधानी। ए रहेगा राइट आंसर पोर्ट लुइस, याद रखना ए होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, भारत की यात्रा पर आने वाला प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन था? भारत की यात्रा पर आने वाला प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन था? तो फ्रेंड्स था जॉर्ज पंचम। कौन था? जॉर्ज पंचम। सी होगा राइट आंसर जॉर्ज पंचम, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, तीर्थकर शब्द का संबंध किस धर्म से? तीर्थकर शब्द का संबंध किस धर्म से है? तो फ्रेंड्स ये जैन धर्म से है। बी हो जाएगा राइट आंसर जैन धर्म, याद रखना किससे? जैन धर्म से, बी रहेगा राइट आंसर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये है आंध्र प्रदेश। डी हो जाएगा राइट आंसर आंध्र प्रदेश। और फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश वर्तमान में तीन राजधानियों वाला पहला राज्य है और वो तीन राजधानियां हैं अमरावती, विशाखापट्टनम और कुरनूल, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्त होते समय सूर्य का रंग लाल किस कारण दिखाई देता है? बिल्कुल स्पीड टेस्ट है, फटाफट फटाफट सभी लोग आंसर देंगे जी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें। क्वेश्चन में दिया देखिए, अस्त होते समय सूर्य का रंग लाल किस कारण दिखाई देता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, ये रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है? देश में सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है? तो ये होता है अरुणाचल प्रदेश में। तो डी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर। कहाँ होता है? अरुणाचल प्रदेश में होता है, डी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, पाब्लो पिकासो की चित्रकारी निम्नलिखित में से कौन सी है? पाब्लो पिकासो की चित्रकारी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये है गुएर्निका, सी होगा राइट आंसर। क्या है? गुएर्निका है फ्रेंड्स, सी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, भारत का न्यायिक सलाहकार कौन होता है? भारत का न्यायिक सलाहकार कौन होता है? सोलिसिटर जनरल होता है फ्रेंड्स, ए होगा राइट आंसर यहां पर सोलिसिटर जनरल, याद रखना ए होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए, सर्व शिक्षा अभियान का संबंध किससे है? सर्व शिक्षा अभियान का संबंध किससे है? प्राथमिक शिक्षा से, ए हो जाएगा राइट आंसर, प्राथमिक शिक्षा से है सर्व शिक्षा अभियान का संबंध, ए रहेगा राइट आंसर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार किसने किया था? दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार किसने किया था? तो फ्रेंड्स क्या था? अलवार संतों ने। किसने किया था? अलवार संतों ने किया था, ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रीय भाषा के रूप में प्रयुक्त किया गया? किसमें किया गया था? बेलगांव अधिवेशन में किया गया था 1924 में, ठीक है। तो सी हो जाएगा राइट आंसर। बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? महात्मा गांधी जी ने की थी बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता, ये भी याद रखना। देखिए नेक्स्ट है, राज्यपाल की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? राज्यपाल की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो फ्रेंड्स पैंतीस वर्ष है, सी हो जाएगा राइट आंसर पैंतीस वर्ष, ठीक है ना। देखिए next, creation of Adam painting के चित्रकार कौन है? क्रिएशन ऑफ एडम पेंटिंग के चित्रकार हैं माइकल एंजेलो। कौन है? माइकल एंजेलो हैं, बी हो जाएगा friends right answer Michelangelo, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, भारत में पहला डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया? भारत में पहला डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया था? तो फ्रेंड्स ये किया गया था 1852 में, ये हो जाएगा राइट आंसर। अठारह सौ बावन में किया गया था फ्रेंड्स, याद रखना, पहला डाक टिकट जारी, ये हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, बाकू किस लिए प्रसिद्ध है? बाकू किस लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स ये प्राकृतिक किसके लिए है? खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है बाकू। किसके लिए? खनिज तेल के लिए, सी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, टी पद का संबंध किस खेल से? टी पद का संबंध है गोल्फ से, डी रहेगा बिल्कुल राइट आंसर, गोल्फ याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? फ्रेंड्स स्पीड टेस्ट है, स्पीड बढ़ाने का इससे अच्छा मौका कुछ भी नहीं है। तो फ्रेंड्स आप लोग डेली यहाँ आकर स्पीड बढ़ा सकते हैं एग्जाम को क्लियर करने के लिए, ठीक है ना। देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश है कौन सा है? बिल्कुल फ्रेंड्स वेटिकन सिटी है। कौन है? वेटिकन सिटी है सबसे छोटा देश क्षेत्रफल के अनुसार। सी रहेगा राइट आंसर वेटिकन सिटी, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए राजस्थान नहर किस नदी से निकलती है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट, किस नदी से निकलती है राजस्थान नहर? तो फ्रेंड्स से निकलती है सतलुज नदी से। और जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। और याद रखना आप लोग राजस्थान नहर का दूसरा नाम है इंदिरा गांधी नहर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला डाक टिकट कहां से जारी किया गया था? तो ये जारी किया गया था कहां से? कराची से जारी किया गया था भारत में पहला डाक टिकट। बी रहेगा राइट आंसर कराची, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट आर के लक्ष्मण का संबंध किस समाचार पत्र से? किस समाचार पत्र से? तो फ्रेंड्स ये है टाइम्स ऑफ इंडिया से। डी हो जाएगा right answer Times of India. देखिए नेक्स्ट, रघुपति राघव राजा राम के संगीतकार के रूप में किसको जाना जाता है? किसको जाना जाता है? तो फ्रेंड्स दिगंबर विष्णु पलुस्कर को जाना जाता है। ए रहेगा राइट आंसर दिगंबर विष्णु पलुस्कर, ए होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, बियोनस मैडोना पेंटिंग किसने बनाई? जी फ्रेंड्स सब लोग जवाब देंगे फटाफट जी, बियोनस मैडोना पेंटिंग किसने बनाई? तो फ्रेंड्स ये बनाई थी सेल्वाडोर दाली ने। सी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर, सेल्वाडोर दाली, सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है कि संविधान संशोधन के माध्यम से पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई थी, कौन सा? बिल्कुल तिहत्तरवां संशोधन, डी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर। कौन सा? तिहत्तरवां संशोधन, याद रखना डी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, चंबल नदी पर स्थित जलाशय को किस नाम से जाना जाता है? चंबल नदी पर स्थित जलाशय को किस नाम से जानते हैं? तो फ्रेंड्स ये जानते हैं गांधी सागर के नाम से। सी रहेगा जी राइट आंसर गांधी सागर। देखिए नेक्स्ट है, वायुमंडल में वार्षिक तापमान वृद्धि को किस नाम से जानते हैं? तो फ्रेंड्स ये जानते हैं ग्लोबल वार्मिंग के नाम से। बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर किसके नाम से? ग्लोबल वार्मिंग के नाम से जानते, बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, धावन सोडे का केमिकल नेम क्या है? धावन सोडे का केमिकल नेम क्या? तो फ्रेंड्स सोडियम कार्बोनेट है, N A two C O three sodium carbonate, याद रखना। देखिए नेक्स्ट है, गेहूं के उत्पादन के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो फ्रेंड्स ये होती है दोमट मिट्टी। ये रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर दोमट मिट्टी, याद रखना आप लोग, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बी रहेगा friends right answer doctor Rajendra Prasad, याद रखना आप लोग अच्छे से। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व किस क्रांति का नारा था? किसका नारा था ये? ये था फ्रांसीसी क्रांति का। जी फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर, फ्रांसीसी क्रांति, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए खानवा का युद्ध किस वर्ष हुआ? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें। बिल्कुल फ्रेंड्स क्वेश्चन में दिया है खानवा का युद्ध किस वर्ष हुआ था, तो फ्रेंड्स ये हुआ था 1527 में। बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर 1527, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, सबसे छोटा महासागर कौन सा है? सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये आर्कटिक महासागर है, सबसे छोटा महासागर। डी हो जाएगा राइट आंसर आर्कटिक महासागर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, सिंधु घाटी का पतन शहर कौन था? सिंधु घाटी का पतन शहर कौन सा था? तो फ्रेंड्स ये लोथल था। डी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ लोथल। देखिए नेक्स्ट, मुस्लिम धर्म का उदय कहाँ हुआ था? बताएंगे जल्दी से कहाँ हुआ था? मुस्लिम धर्म का उदय हुआ था जी सऊदी अरब में। कहाँ? सऊदी अरब में हुआ था। सी हो जाएगा राइट आंसर सऊदी अरब। नेक्स्ट है प्रोड्यूसर गैस किन गैसों का मिश्रण है? बहुत अच्छी तैयारी आपकी, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है फ्रेंड्स, वेरी गुड, बहुत अच्छा सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से। प्रोड्यूसर गैस किन गैसों का मिश्रण है? कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस का मिश्रण है प्रोड्यूसर गैस। ए हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट है, भारतीय अनुसंधान रिएक्टर ध्रुव कहाँ अवस्थित है? बताएंगे जल्दी से फ्रेंड्स आप लोग, भारतीय अनुसंधान रिएक्टर ध्रुव कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स ये महाराष्ट्र में है। ए हो जाएगा राइट आंसर महाराष्ट्र, याद रखना आप अच्छे से, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए काकरापार परमाणु विद्युत घर कहाँ अवस्थित है? काकरापारा परमाणु विद्युत घर कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स सूरत में है। सी होगा राइट आंसर सूरत, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झुकी मीनार किस देश में स्थित है? झुकी मीनार किस देश में स्थित है? तो फ्रेंड्स इटली में है झुकी मीनार। बी रहेगा राइट आंसर, इटली में है झुकी मीनार, याद रखना आप लोग, बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, जल की बूंद किस कारण गोल होती है? जल की बूंद किस कारण गोल होती है? पृष्ठ तनाव के कारण गोल होती है जल की बूंद। ये रहेगा आज राइट आंसर, पृष्ठ तनाव, याद रखना, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, एन अननोन इंडियन के लेखक कौन है? एन अननोन इंडियन के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये है नीरद सी चौधरी। कौन है? नीरद सी चौधरी है एन अननोन इंडियन के लेखक। सी होगा राइट आंसर यहां पर नीरद सी चौधरी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट है, भारत के पूर्वी समुद्री तट को किस नाम से जाना जाता है? भारत के पूर्वी समुद्री तट को किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल तट के नाम से जानते हैं फ्रेंड्स। बी रहेगा राइट आंसर यहां पर कोरोमंडल तट, याद रखना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स कपिल देव हैं। डी होगा राइट आंसर कपिल देव, याद रखना आप लोग अच्छे से, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, मेहंदी लोक कला शैली का संबंध किस राज्य से है? मेहंदी लोक कला शैली का संबंध किस राज्य से? तो फ्रेंड्स किससे है? राजस्थान से है। सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर राजस्थान। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए। मानव शरीर का रक्त आरक्षण बैंक किसे कहा जाता है? मानव शरीर का रक्त आरक्षण बैंक किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है फ्रेंड्स। डी होगा राइट आंसर प्लीहा, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट है, कलपक्कम में स्थित रिएक्टर का नाम क्या है? कलपक्कम में स्थित रिएक्टर का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स कामिनी है। ए हो जाएगा राइट आंसर कामिनी, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए क्या है, पारसी धर्म के संस्थापक कौन थे जी? पारसी धर्म के संस्थापक कौन थे? तो फ्रेंड्स ये थे जरथुष्ट्र, जरथुष्ट्र। सी रहेगा जी राइट आंसर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, खानवा का युद्ध किनके मध्य हुआ था? सब लोग जवाब देंगे फटाफट जी, खानवा का युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो फ्रेंड्स ये हुआ था बाबर और राणा सांगा के मध्य। बी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर। देखिए next, the wings of fire an autobiography के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये हैं एपीजे अब्दुल कलाम। डी होगा राइट आंसर एपीजे अब्दुल कलाम, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए अप्सरा अनुसंधान रिएक्टर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? सब लोग जवाब देंगे फटाफट जी, अप्सरा अनुसंधान रिएक्टर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? ये हुआ था 1956 में, 1956 में हुआ था अप्सरा अनुसंधान रिएक्टर का निर्माण, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, साथिया किस राज्य की लोक कला शैली है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट, साथिया किस राज्य की लोक कला शैली है? तो फ्रेंड्स ये गुजरात की, बी हो जाएगा राइट आंसर गुजरात, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, खेतड़ी जो कि राजस्थान में है किसके लिए प्रसिद्ध है? किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए। किसके लिए? तांबा के लिए प्रसिद्ध है फ्रेंड्स। ए हो जाएगा राइट आंसर तांबा, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए रावत भाटा परमाणु विद्युत घर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सब लोग जवाब देंगे फटाफट, रावत भाटा परमाणु विद्युत घर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1972 में, 1972 में हुई थी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? त्रिवेंद्रम में है। ए रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर कहाँ? त्रिवेंद्रम में है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, ए रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, कटिंग एज पुस्तक की रचना किसने की थी? कटिंग एज पुस्तक की रचना किसने की थी? तो की थी जावेद मियांदाद ने। बी होगा राइट आंसर, किसने की थी? जावेद मियांदाद ने की थी, बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, 10 डिग्री चैनल कहाँ है? 10 डिग्री चैनल कहाँ है? छोटा अंडमान और कार निकोबार में, सी होगा राइट आंसर। 10 डिग्री चैनल किन, 10 डिग्री चैनल कहाँ है? यह है छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य, सी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, गुप्त शासकों द्वारा जारी चांदी के सिक्कों को क्या कहा जाता है? गुप्त शासकों द्वारा जारी चांदी के सिक्कों को क्या कहा जाता है? रूपक कहते हैं। क्या कहते हैं? रूपक कहते हैं। ये रहेगा राइट आंसर रूपक, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, यहूदी धर्म का मूल स्थान कहाँ है? यहूदी धर्म का मूल स्थान कहाँ है? तो फ्रेंड्स ये फिलिस्तीन में। डी होगा राइट आंसर, फिलिस्तीन में है यहूदी धर्म का मूल स्थान, डी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, वन डे वंडर्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये सुनील गावस्कर हैं। वन डे वंडर्स पुस्तक के लेखक कौन है? कौन है? सुनील गावस्कर हैं। तो बी हो जाएगा यहाँ राइट आंसर सुनील गावस्कर। आगे चलेगा देखिए, गोल पुस्तक के लेखक कौन है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट, गोल पुस्तक के लेखक कौन है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सब लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें ताकि कुछ लोग और यहाँ पे आए, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा ले। तो देखिए गोल पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स मेजर ध्यानचंद हैं। गोल पुस्तक के लेखक डी हो जाएगा राइट आंसर मेजर ध्यानचंद। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हिंदू धर्म का संस्थापक किसको माना जाता है जी? बताएंगे जल्दी से आप लोग, हिंदू धर्म का संस्थापक किसको माना जाता है? तो फ्रेंड्स आर्य को हिंदू धर्म का संस्थापक माना जाता है। सी होगा राइट आंसर आर्य, याद रखना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लोकसभा के लिए निर्वाचित किए गए किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो ये 545 है, 545 डी रहेगा राइट आंसर 545, याद रखना आप लोग अच्छे से, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, समानांतर दर्पण के मध्य रखी वस्तु की बनी प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड्स सी होती अनंत। कितनी होती है? अनंत होती है। सी रहेगा राइट आंसर अनंत, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, साइरस अनुसंधान रिएक्टर की स्थापना किस वर्ष की गई थी? साइरस अनुसंधान रिएक्टर ट्राम्बे की स्थापना कब हुई थी? 1960 में, 1960 में, 1960 में की गई थी। ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत में उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसको है? तो ये संसद को है। डी हो जाएगा राइट आंसर संसद, याद रखना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नींद का अध्ययन क्या कहलाता है जी? बताएंगे जल्दी से आप लोग, नींद का अध्ययन क्या कहलाता है? हिप्नोलॉजी कहलाता है जी। नींद का अध्ययन क्या कहलाता है? हिप्नोलॉजी कहलाता है। ये रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर हिप्नोलॉजी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, प्रथम वित्त आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया था? प्रथम वित्त आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया था? तो ये बनाया गया था फ्रेंड्स केसी नियोगी को। केसी नियोगी को प्रथम वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया था। सी होगा राइट आंसर केसी नियोगी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, कर मत दो किनका कथन था? तो फ्रेंड्स ये कथन था सरदार पटेल का। कर मत दो ये कथन था सरदार पटेल का। सी रहेगा राइट आंसर सरदार पटेल। देखिए नेक्स्ट है, इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ अवस्थित है? इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स ये देहरादून में है इंडियन मिलिट्री अकादमी। डी होगा राइट आंसर देहरादून, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, किनकी समाधि स्थल को वीर भूमि के नाम से जाना जाता है? किनका? राजीव गांधी के समाधि स्थल को वीर भूमि के नाम से जानते हैं। डी हो जाएगा friends right answer Rajiv Gandhi. ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, चावल का प्राचीन नाम क्या था जी? चावल का प्राचीन नाम क्या था? तो फ्रेंड्स ये था व्रीहि। चावल का प्राचीन नाम व्रीहि था। डी हो जाएगा राइट आंसर व्रीहि। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम मराठा कौन था? दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम मराठा कौन था? बाजीराव प्रथम। कौन था फ्रेंड्स? बाजीराव प्रथम था। सी होगा राइट आंसर यहां पर बाजीराव प्रथम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए, मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो फ्रेंड्स ये लिया है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। ये रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, एक गैलन कितने लीटर के बराबर होता है? एक गैलन कितने लीटर के बराबर होता है फ्रेंड्स? ये होता है 4.54 लीटर के बराबर। बी रहेगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, हल्दी में पीला रंग किस कारण से होता है? हल्दी में पीला रंग किस कारण से होता है? कुरकुमिन के कारण से होता है। हल्दी में पीला रंग, डी हो जाएगा राइट आंसर कुरकुमिन। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत में चलने वाली पहली रेलगाड़ी का नाम क्या था? भारत में चलने वाली पहली रेलगाड़ी का नाम क्या था? यह था फ्रेंड्स ब्लैक ब्यूटी। क्या था? ब्लैक ब्यूटी। ये रहेगा राइट आंसर ब्लैक ब्यूटी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर किसने बनाया? सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर किसने बनाया? एनरिको फर्मी ने बनाया था सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर। ए हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर। ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट जी। बहुत अच्छी तैयारी है फ्रेंड्स आपकी, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, सब टेस्ट है फ्रेंड्स, बहुत मजा आया होगा, उम्मीद है आपको। फटाफट आप सभी ने आंसर दिए होंगे और लगभग सभी के आंसर भी सही होंगे। अगर किसी का गलत हुआ है तो आपने ठीक भी कर लिए होंगे। ठीक है, देखिएगा मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? लगभग 7.4 होता है। सी हो जाएगा राइट आंसर पे 7.4। देखिए नेक्स्ट, आसियान का मुख्यालय कहाँ है जी? आसियान का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है जकार्ता में। आसियान का मुख्यालय जकार्ता में है। ए हो जाएगा राइट आंसर जकार्ता। देखिए नेक्स्ट, क्वाशियोरकर रोग किसकी कमी से होता है जी? क्वाशियोरकर रोग किसकी कमी से होता है? तो ये होता है प्रोटीन की कमी से। बिल्कुल फ्रेंड्स आप लोग याद रखना, क्वाशियोरकर रोग प्रोटीन की कमी से होता है। बी हो जाएगा राइट आंसर प्रोटीन। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, चौदहवीं वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? चौदहवीं वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं why we Reddy. सी रहेगा right answer why we Reddy. ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेगा। देखिए तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? सब लोग जवाब देंगे फटाफट, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आए और वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा ले। क्वेश्चन में देखिए यहाँ दिया है तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? फ्रेंड्स ये क्या था? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था तड़ित चालक का आविष्कार। ए होगा राइट आंसर बेंजामिन फ्रैंकलिन। देखिए नेक्स्ट, मीनामकम हवाई अड्डा कहाँ है? मीनामकम हवाई अड्डा कहाँ है? तो यह है चेन्नई में। मीनामकम हवाई अड्डा चेन्नई में है, बी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कोयले की खान में काम करने वालों को कौन सा रोग होता है जी? कोयले की खान में काम करने वालों को रोग होता है सिलिकोसिस। कौन सा रोग होता है? सिलिकोसिस रोग होता है कोयले की खान में काम करने वालों को। ए हो जाएगा राइट आंसर यहां पर सिलिकोसिस रोग। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, दूध का रंग सफेद किसके कारण होता है? दूध का रंग सफेद किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है केसीन के कारण। सी हो जाएगा राइट आंसर केसीन। देखिए नेक्स्ट, सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन से? सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन है, बी रहेगा राइट आंसर फ्लोरीन, याद रखना आप लोग। ठीक है, देखिए next question, Cripps mission Bharat किस वर्ष आया? क्रिप्स मिशन भारत किस वर्ष आया? किस वर्ष आया था? 1942 में आया था। 1942 में आया था क्रिप्स मिशन भारत में, याद रखना, सी हो जाएगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगले वीडियो में क्लियर किए जाएंगे। जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। ठीक है ना, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिएगा फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।